हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल है आप लोगों के। तो आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए एक ऐसी वीडियो जिसमें हम आप लोगों को बताएंगे basicsetting, क्योंकि आप लोगों को पता है कि basicsetting में कौन-कौन से ऑप्शन ऑन करने होते हैं जिसकी वजह से आप लोगों का एम अच्छा हो जाता है, आप लोगों का क्रॉस फायर अच्छा हो जाता है और आप लोगों की और भी सेटिंग अच्छी हो जाती है और आप लोगों का जो एम व्यू है जिससे आप किसी भी पर्सन को किल करते हैं वो व्यू आपका बहुत अच्छा हो जाता है। उसको अच्छा करने के लिए आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आइए चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपने देखा होगा कि 1.7 की अपडेट आ गई है न्यू PUBG की और BGMI की भी आ गई है। तो इसमें आपने करना क्या है कि आपकी सेटिंग अगर पहले से बाय डिफ़ॉल्ट है तो उसमें आपको काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि सेटिंग का जो ओवरले है वो भी काफ़ी उन्होंने चेंज कर दिया है। ठीक है, उसमें ऑप्शन भी काफ़ी सारे आ गए हैं। तो आपने, मैं आपको जो सेटिंग बताऊंगा वो ये नहीं कि मैं 5 बताऊंगा 6 बताऊंगा, बस जो जो आपने चेंज करनी होगी सिर्फ आपको वही बताऊंगा। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और जिस जिसने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो tipsandtricks की वीडियोस देखना चाहता है और गेम प्ले के भी कुछ वीडियोस देखना चाहता है तो वो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दे। तो अब हम चलते हैं अपनी सेटिंग की तरफ। तो हम अपनी सेटिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, लोगों को लेआउट दिखा देता हूँ। ये देखें, ये लेआउट काफ़ी इन्होंने ओवरले और लेआउट इनका चेंज कर दिया है। तो इसमें आप लोगों को एम असिस्ट भी नहीं मिल रहा होगा और काफ़ी चीज़ें भी नहीं मिल रही होंगी। तो ये चीज़ें बताने के लिए मैं आपके सामने बैठा हूँ। मैं आप लोगों को इस ऑप्शन के बत-, बारे में बता दूंगा, कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा। तो सबसे पहले आपने देखा होगा कि आप लोग ऐसे स्कोप ऑन करते हैं, ये देखें स्कोप ऑन करते हैं, स्कोप आपका हिल रहा है। तो काफ़ी लोगों का वो एनिमी जब उनको नज़र आता है तो वो जब ऐसे स्कोप खोलते हैं जल्दी में तो उनका स्कोप या सामने क्रॉस, क्रॉस एयर उनका ऐसे हिलने लगता है। तो इसको आपने ख़त्म कैसे करना है या इसके ऑप्शन को ऑफ कैसे करना है, तो आप क्या करेंगे, आप सेटिंग में आ जाएंगे। सेटिंग में आने के बाद ये आपको नज़र आ रहा होगा स्कोप सेटिंग। स्कोप सेटिंग में कैमरा रोटेशन विद एडीएस, इसको आपने डिसेबल कर देना है। आप लोगों का अगर इनेबल होगा तो आपने डिसेबल कर देना है। इससे होगा क्या कि आप स्कोप वाले बटन को जब ओपन करेंगे तो आपका क्रॉस एयर हिलेगा नहीं। जिस पॉइंट पे आप स्कोप को ओपन करेंगे तो उसी पॉइंट पे ओपन होगा। ये देखें, मैं स्कोप के ऊपर फिंगर रख के इसको हिला रहा हूँ तो ये नहीं हिल रहा, तो ये ऑन पॉइंट है। तो आपने अगर यहाँ पर खोलना है तो ये बिल्कुल ऑन पॉइंट होगा, ठीक है। अगर आप जाके इनेबल करेंगे और स्कोप को खोलेंगे और स्कोप के ऊपर ऐसे करेंगे तो ये देखें, ये इस तरह स्क्रीन शेक करेगी, ठीक है। तो आपने इसको डिसेबल कर देना। अगर यही मसला आपके साथ पीक सेटिंग के साथ भी हो तो पीक के अंदर भी आपने क्या कर देना है, इसको कैमरा रोटेशन वाइल लर्निंग को आपने क्या कर देना है, इनेबल हो तो इसको डिसेबल कर देना है। तो आप पीक के टाइम भी आपकी स्क्रीन रोटेट नहीं करेगी। जैसे ये देखो, जहाँ पर आप पॉइंट पे खोलेंगे वहीं पर खुलेगी और आप एनिमी को अपने एनिमी को इजीली किल कर सकेंगे और अपने एम को परफेक्ट कर सकेंगे। हम चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की तरफ। नेक्स्ट सेटिंग में क्या होगा कि यहाँ पर जाएंगे, आपके पास एडवांस कंट्रोल सेटिंग में आ जाएगा ये स्प्रिंट सेंसिटिविटी आपको नज़र आ रही है ना, स्प्रिंट सेंसिटिविटी कितनी है, 100। तो आपने इसको कर देना है सबसे पहले तो ज़ीरो। ज़ीरो पे आप लोग देखेंगे कि आपको अपने स्प्रिंट बटन को या जॉयस्टिक को ऊपर तक खींचना पड़ेगा, फिर ये आपका स्प्रिंट होगा और ये बहुत मुश्किल हो जाता है। कुछ लोग तो इसको ज़ीरो पे रखते हैं, लेकिन इसको बहुत ऊपर तक खींचना होता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो आपने क्या कर देना है, इसको आप लोग अगर 50 पे रख के देखो तो फिर क्या होगा, एडवांस कंट्रोल सेटिंग में जाके इसको आप रखोगे 50 तक, ठीक है, 50 या 52 तक रखो तो देखो ये यहाँ पर सही तो हो गया है, लेकिन जब आप इसको ऐसे राइट लेफ्ट मूव करते हो, ये देखो क्राउच करके राइट लेफ्ट मूव करते हो तो बहुत स्लो स्लो ये मूव कर रहा है। तो इसको आपने फास्ट में मूव करवाना है। तो आपके लिए बेस्ट कैसा होगा कि आपकी सेटिंग में आप क्रॉस रखने में अपनों अपने एनिमी को या अपने करैक्टर को जल्दी जल्दी मूव करवाने में, तो आप क्या करोगे, अपने एडवांस कंट्रोल सेटिंग में जाके अपनी स्प्रिंट सेंसिटिविटी को मैक्सिमम पे ले जाओगे। कहाँ तक, 100 तक ले जाओगे, ठीक है। तो क्या होगा, 100 तक ले जाओगे तो फिर आपका जॉयस्टिक सही मूव करेगा, आपका स्प्रिंट भी सही मूव करेगा। हम चलते हैं नेक्स्ट सेटिंग की तरफ। नेक्स्ट सेकंड है आपकी सेटिंग में जाएंगे और आप आ जाएंगे एडवांस कंट्रोल में। एडवांस कंट्रोल में आप लोगों को यहाँ पर नज़र आ रहा होगा third person perspective camera view, तो इसको हम कर देंगे 0 या 10 पे, ठीक है। आप इसको करेंगे तो देखो आपको आपका पर्सन करीब शो हो रहा है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को काफ़ी दिक्कत आ जाती है और काफ़ी लोग कहते हैं कि भाई आपका पर्सन हमें ज़्यादा नज़र आ रहा है और आपको व्यू अच्छा मिल रहा है। तो ये है मोबाइल व्यू। तो अगर आपने आईपैड व्यू या पीसी व्यू या लैपटॉप कंप्यूटर व्यू लेना है तो आप क्या करोगे, अपने इस एडवांस सेटिंग में जाके third person perspective camera view को फुल कर दोगे तो आप देखोगे आपको आपका पर्सन कंप्लीट नज़र आ रहा है, आपकी गन आपको कंप्लीट नज़र आ रही है। पहले आपको गन भी हाफ नज़र आ रही थी, आपका पर्सन हाफ नज़र आ रहा था। तो इससे आपको एम करने में आसानी होगी, आपको एनिमी को फाइट करने में आसानी होगी, ठीक है। हाँ तो गाइज़, ये आप लोगों को अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, और इसी तरह की टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आप लोगों के लेकर आता रहूँगा। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग वेट करिए, अगर वेट नहीं करना तो आप लोग अपनी गेम खेलिए और खुश रहिए।